जय माता की। आज का विषय है कि घर में कोई मंत्र ध्वनि या फिर माता के भजन हो गए या कोई स्त्रोत चालीसा कुछ भी आप लगा सकते हो, दुर्गा कवच हो गया, इनको अगर वूफर में म्यूजिक सिस्टम में चलाने से, कोई इंस्ट्रूमेंट अगर आप ले आए हो बाजार से जिनमें मंत्र ध्वनि चलती रहती है, या फिर शंख बजाने से, शंख की ध्वनि चलाने से घर पे क्या नकारात्मकता का प्रभाव पड़ता है? जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। कि किसी का सवाल था कि हमने किसी वीडियो में ये सुना है कि अगर आप ये जो मंत्र होते हैं जाप करने के लिए होते हैं, जैसे आपको महाकाली का मंत्र मिलेगा, काली काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्वानंद करे देवी नारायणी नमोस्तुते, महामृत्युंजय मंत्र आपको मिलेगा भगवान भोलेनाथ का, गायत्री मंत्र आपको मिलेगा और माँ भद्रकाली का मंत्र, भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। ये बहुत सारे मंत्र हैं जो आपको इंस्ट्रूमेंट में भी मिलते हैं और यूट्यूब पे भी बहुत मिल जाते हैं आपको, गूगल में भी। तो सुबह शाम ये चलाते हैं। जिनको देखे भगवती काली में अधिक विश्वास है वो उनके नाम का मंत्र चलाएंगे, जिनको माँ दुर्गा में है वो नवार्ण मंत्र चलाते हैं, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै। तो ये अब जो भगवान भोलेनाथ को मानने वाले ओम नमः शिवाय या फिर मृत्युंजय मंत्र, स्त्रोत, कवच, चालीसा, देखिए जो लोग संस्कृत में नहीं पढ़ सकते वो सुन लेते हैं, सुनने का भी बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। क्या होता है कि माता बहनें होती हैं जो घर में काम करती हैं, दिन भर व्यस्त रहती हैं, गृहस्थी का काम भी उनके ऊपर होता है, तो ज़्यादा समय उनको पूजा पाठ के लिए मिल नहीं पाता है। तो क्या होता है कि जब हम कोई भजन चला रहे हैं अपने किसी भी इष्ट का जिसमें हमारी श्रद्धा है, चाहे वो माता का हो, चाहे भगवान भोले का हो, चाहे विष्णु भगवान का हो, और जैसे हम उनको सुनते हैं और अपना काम करते रहते हैं घर में, क्योंकि मेरी स्पेशली आदत है ये कि मैं सुबह शाम माई के मंत्र और भजन जरूर सुनती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि क्या होता है अपने काम धंधे के साथ उनसे कनेक्ट होने का थोड़ा मौका हमें मिल जाता है। और ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आप मंत्रों को म्यूजिक सिस्टम में चला के सुनोगे तो उनका अपमान होता है। जिन्हें अगर अपमान होता तो क्यों गाए जाते, वो बजाए जाते। ये तो थोड़ा परमात्मा से कनेक्ट होने का हमें मिल जाता है इसमें तरीका। अब कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि मैं पूजा पाठ करता हूँ या फिर मैं सुबह शाम भजन चलाता हूँ तो मेरे पड़ोसी ये सोचते हैं कि इसके घर में पूरा दिन भजन चलते हैं, नकारात्मकता फैला रखी है, जो भी है हमें सोने नहीं देते। तो आप मध्यम मध्यम ध्वनि में चलाइए। भजन क्या होते हैं उनको सुन करके परमात्मा में अपने इष्ट से कनेक्ट होना चाहिए। ये नहीं कि आप तेज म्यूजिक में चला दो और दूसरों के कान फोड़ने लग जाओ, ऐसा नहीं होता। तो हमारे हिसाब से कहीं गलत नहीं है, क्योंकि हम तो बरसों से चलाते आ रहे हैं, बहुत पहले से। अब तो खैर अच्छे अच्छे म्यूजिक सिस्टम बन गए हैं, इंस्ट्रूमेंट भी मिलने लगे हैं मंत्र के, कवच के, स्त्रोत के, चालीसा के। पहले क्या हुआ करता था कि फ़ोन हुआ करता था, आज से पंद्रह दस पंद्रह साल पहले मेमोरी कार्ड उसमें होता था, तो उसमें क्या होता था कि डाउनलोड करवा के लेकर के आते थे दुकान वाले से कि इसमें माता के ये भजन डाल दो या फिर इसमें चालीसा डाल दो, होता था ना ऐसा, ब्लूटूथ आते थे छोटे छोटे से, शुरू से ही हल्के हल्के छोटे छोटे सीढ़ी वगैरह में सीढ़ियाँ लेकर के आते थे, सीढ़ी चलती थी पहले म्यूज़िक सिस्टम पे। तो शुरू से ही हमें ये शौक है और आज भी है। क्या होता है कि परमात्मा से कनेक्ट होने का समय मिलता है और इससे क्या फ़ायदा होता है, क्या चमत्कार होते हैं कि अगर आपके घर में कोई नकारात्मक ऊर्जा है तो उस परमात्मा के मंत्र से, नाम से, उसकी ध्वनि से वो धीरे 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 आपके अंदर, आपके घर में जो कला काल का बादशाह है ना, वो धीरे धीरे शांत होने लग जाता है। क्यों? क्योंकि पॉजिटिविटी फैलती है। जब भजन सुनते हैं तो सभी आदमी कहीं ना कहीं, चाहे सूक्ष्म रूप से हो, थोड़े समय के लिए पर परमात्मा से कनेक्ट होते ही हैं। उन भजनों के माध्यम से, उन स्त्रोत चालीसाओं के माध्यम से। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको संस्कृत पढ़ना नहीं आता। कई स्त्रोत चालीसा ऐसी हैं जो संस्कृत में होती हैं। अब वो लोग क्या करें? अब पढ़ तो नहीं सकते तो कैसे उस चीज़ का आनंद ले? तो वो सुनिए, बिल्कुल सुनिए। म्यूज़िक सिस्टम में आप सुन सकते हो। और कोई मंत्र है, जैसे गायत्री मंत्र है, ओम नमः शिवाय मंत्र है, मृत्युंजय मंत्र है, नवार्ण मंत्र है, आप इसको अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भी चला सकते हो सुबह शाम। शंख बजा सकते हो, वैसे तो शंख देखो अवेलेबल नहीं होता आमतौर पर, और कुछ लोग सोचते भी हैं कि अरे यार क्या पड़ोसी कहेंगे क्या कि शंख बजाते हैं। शंख बजाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। ये दमा वगैरह जो होता है, गले की समस्या जो होती है, शंख बजाने वालों को ये नहीं होती। वैसे तो खैर कौन बजाता है शंख, मंदिरों में ही बजते हैं सुबह शाम। छः बजे का टाइम रहता है सुबह का भी और शाम का भी, तो शंख की ध्वनि आई जाती है सभी के घरों में, क्योंकि मंदिर तो हर जगह विराजमान है। तो ये जो छोटी सी थोड़ी सी हल्की सी जानकारी कि हमने कहीं किसी वीडियो में ये सुना है कि भगवान के भजन चलाने से नकारात्मकता आती है और हमें नहीं चलाने चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप बेधड़क चलाओ, मध्यम ध्वनि में चलाओ, इतनी ध्वनि में चलाओ कि आप उनका आनंद ले सको, ये नहीं कि किसी को इरिटेट करो। आप अपने परमात्मा से कनेक्ट होने के लिए उनको सुन रहे हो, उनकी प्रार्थना करने के लिए, क्योंकि भागदौड़ की ज़िंदगी है सभी की। इतना समय किसी के पास है नहीं कि आसन पर बैठ करके चालीसा को पढ़ा जाए। माँ भगवती काली की आप चालीसा पढ़ सकते हो, सुन सकते हो। माँ दुर्गा चालीसा आप सुन सकते हो, दुर्गा कवच सुन सकते हो, हनुमान चालीसा सुन सकते हो। अब जो लोग हैं कि ये बोलते हैं हमारे घर में क्लेश रहता है ज़्यादा, आप हनुमान चालीसा चलाइए, हनुमान चालीसा सुनिए, महामृत्युंजय मंत्र आप गुनगुना सकते हो। जैसे अब हमारा क्या काम है, हम क्या करते हैं कि जब भी हमें हनुमान जी से बालाजी महाराज के मंगलवार के दिन क्या होता है, स्तुति करनी होती है, तो हनुमान चालीसा लगा करके उनका जो मंत्र होता है उनके साथ साथ गुनगुनाने लग जाते हैं। तो सुनने के साथ साथ वो हमने जप भी लिया, हो गया डबल फ़ायदा। महामृत्युंजय मंत्र चला दिया आपने मध्यम ध्वनि में तो जैसे जैसे वो इंस्ट्रूमेंट में चलता है या फिर म्यूज़िक सिस्टम में चलता है तो हम भी तो साथ में गुनगुनाते हैं ना। तो सुनने के साथ साथ उसको गुनगुनाया भी जाता है, हो गया डबल फ़ायदा। यानी कि हम, हमने उसका स्वर्ण स्वर्ण भी भक्ति, हमने एक वीडियो डाला था नवधा भक्ति के बारे में, नौ प्रकार की भक्ति के बारे में, आप सुनिएगा ज़रूर सर्च करके चैनल पर कि भक्ति नौ प्रकार की होती है। यानी कि सुनना, कोई भजन कीर्तन सुनना भी परमात्मा की भक्ति है, स्वर्णम भक्ति में आता है ये। और कीर्तनम यानी कि गाना, किसी भी स्त्रोत चालीसा को गाना पाठ करना, वो कीर्तनम, वो भी भक्ति आती है। पाद सेवनम, गुरु के चरणों की सेवा करना, ये नवदा भक्ति यानी कि नौ प्रकार की भक्ति के अंतर्गत आता है कि भजन सुनने से कोई नकारात्मकता का प्रभाव नहीं पड़ता। और हमने कभी नहीं दे, देखा, क्योंकि हमें शुरू से ही बहुत अच्छा लगता है। और स्पेशली माँ काली के भजन सुनना, माँ काली के स्त्रोत चालीसा बहुत अच्छा। जैसे माँ काली का सहस्त्र नाम का स्रोत है, उसका ज़्यादातर हम स्मरण करते हैं। तो वैसे भी जो नकारात्मकता होती है ना अपने दिमाग की, बुद्धि की, वैसे भी आम अच्छे बुरे विचार हमारे मन में चलते ही रहते हैं। तो थोड़े समय के लिए पाँच सात दस पंद्रह मिनट जितनी देर भी वो चलता है, हम कम से कम अपने परमात्मा से कनेक्ट रह सकते हैं। तो ये छोटी सी जानकारी म्यूजिक सिस्टम के बारे में और मंत्र आदि सुनने के बारे में, ध्वनि के बारे में हम लेकर के आए थे। आशा करते हैं आपको पसंद आई होगी। नई नई जानकारियों के लिए जुड़े रहिए Diwani pathri wali ki चैनल से। माता भगवती आपका कल्याण करती रहे। सभी को जय माता की।